हाँ जी नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर से हमारे यूट्यूब चैनल pariksha guide पर। अगर दोस्तों आप कर रहे हैं भारतीय सेना की तैयारी तो आप बिल्कुल सही वीडियो पर आए हैं। इस वीडियो में आपको साइंस से यानी कि सामान्य विज्ञान से महत्वपूर्ण प्रश्नों का संग्रह डेली करवाया जाएगा। जैसा कि आपको पता है कि आपके सिलेबस में 20 नंबर की सामान्य विज्ञान पूछी जाती है, तो उसी श्रृंखला में आज हम बात करेंगे रसायन विज्ञान से संबंधित सामान्य ज्ञान। इसमें आपको काफ़ी सारे क्वेश्चन करवाएंगे और आपके एग्जाम में इन प्रश्नों में से आने के बहुत ज़्यादा चांस रहेंगे। आप प्रश्नों का लेवल देखना, प्रश्नों की जो क्वालिटी है, जो प्रश्नों का बेस है वो देखना किस लेवल के प्रश्न हैं। बहुत गर्व की बात होती है जब कोई लड़का अपनी सेना में जाकर देश सेवा करता है और उसके बदन पर, उसके शरीर पर आर्मी की वर्दी होती है। तो बिना किसी देरी के वीडियो करते हैं शुरू। तो पहला प्रश्न है, निम्न में से ऑक्सीकरण नहीं है। तो इसके जो आंसर है ना कर रखे हैं डार्क, आपको देखते ही पता चल जाएगा। तो जो अवक्षेपण है ना, अवक्षेपण ये ऑक्सीकरण नहीं है, यानी कि ये ऑक्सीकरण की प्रक्रिया नहीं है। अब आपको इसका ऑक्सीकरण क्यों नहीं है ये भी आपको स्क्रीन पर दिख रहा होगा, तो आप देख सकते हैं। फिर अगला प्रश्न है, नमक के घोल से सिल्वर नाइट्रेट का घोल डालने पर दही जैसे पदार्थ उत्पन्न होते हैं, ये कौन सी अभिक्रिया है? तो ये कौन सी अभिक्रिया है? ये उदासीनीकरण है। विस्थापन अभिक्रिया क्या होती है? जहाँ पर एक पदार्थ दूसरे पदार्थ को उसकी जगह से विस्थापित कर देता है। संयोजन अभिक्रिया होती है, दो पदार्थ मिलकर एक नया पदार्थ बनाता है, यानी कि जुड़ जाता है। फिर अगला प्रश्न देखिए, संक्षारण किस प्रकार की अभिक्रिया है? संक्षारण किस प्रकार की अभिक्रिया है? उपचयन अभिक्रिया है। किस प्रकार की है? उपचयन। फिर अगला प्रश्न देखिए, किस रासायनिक अभिक्रिया में ऑक्सीजन के अनुपात का बढ़ना क्या कहलाता है? तो वह उपचयन अभिक्रिया कहलाता है। किसी रासायनिक अभिक्रिया में ऑक्सीजन के अनुपात का बढ़ना क्या कहलाता है? उपचयन अभिक्रिया। फिर आगे देखिए, आगे है निम्न में से कौन सी अभिक्रियाओं के युग्म हमेशा साथ साथ होते हैं? तो वो होते हैं उदासीनीकरण और विस्थापन के। अगला प्रश्न देखिए, सोडियम हाइड्रोक्साइड और हाइड्रोक्लोरिक अम्ल की अम्ल की अभिक्रिया से सोडियम क्लोराइड और जल बनाते हैं, यह कौन सी अभिक्रिया है? उदासीनीकरण। कौन सी है? उदासीनीकरण। आपको क्या है कि इनकी परिभाषाएं पता होनी चाहिए। ये जितनी भी ये परिभाषाएं दी हुई है ना, उदासीनीकरण, विघटन, संयोजन, अवक्षेपण, इनकी परिभाषाएं आपको पता होनी चाहिए, क्योंकि परिभाषाएं अगर आपको पता होगी तो आप ऐसे क्वेश्चन आसानी से कर सकती हैं। वैसे परिभाषाएं एग्जाम में तो नहीं पूछी जाती, लेकिन नॉलेज होना चाहिए। इसके लिए आप टेंथ की बुक पढ़ सकते हैं, जिसमें पहला जो चैप्टर होगा उसके अंदर सब आपको विस्तार से दिया होगा।
एनसीईआरटी की बुक। फिर अगला प्रश्न है, वह पदार्थ जिनके स्वाद खट्टे होते हैं और नीले लिटमस के घोल को लाल बनाता है कहा जाता है अम्ल। वो अम्ल कहलाते हैं। जो अम्ल होते हैं ना, वो स्वाद में क्या होते हैं? खट्टे होते हैं, खट्टे होते हैं और जो नीले लिटमस के घोल को लाल बना देते हैं वो अम्ल कहलाते हैं। जल में घुलनशील भस्म क्या कहलाते हैं? क्षार कहलाते हैं। अगला प्रश्न देखिए, निम्न में से कौन प्रबल अम्लीय है? तो वो कौन है? पीएच जीरो, ये प्रबल अम्लीय है। फिर है अगला प्रश्न, लिटमस रंजक बैंगनी रंग का होता है जो निकला जाता है लाइकेन से, जो निकाला जाता है लाइकेन से। जो लिटमस रंजक बैंगनी रंग का होता है वो किससे निकाला जाता है? लाइकेन से। फिर आगे देखिए, शुष्क बुझा हुआ चूना पर क्लोरीन गैस की क्रिया से कौन सा पदार्थ बनता है? तो वो विरंजक चूर्ण बनता है। आपको कमेंट करना है कि विरंजक चूर्ण का सूत्र क्या होता है। फिर अगला प्रश्न है, हल्दी, लिटमस पत्थर आदि किस प्रकार का सूचक है? प्राकृतिक। जो हल्दी होती है, जो लिटमस पत्थर होता है, वो किस प्रकार का सूचक होता है? तो प्राकृतिक सूचक होते हैं। फिर अगला प्रश्न देखिए, किसी उदासीन विलयन का पीएच मान है तो वो है सात। फिर है, दांत का मसूरा किस पदार्थ का बना है जो काफ़ी कठोर है? कैल्शियम फास्फेट का। फिर है, इमली में कौन सा अम्ल होता है? टार्टरिक अम्ल। फिर अगला प्रश्न देखिए, उपचयन अपचयन अभिक्रिया को क्या कहते हैं? रेडॉक्स अभिक्रिया। उपचयन और अपचयन अभिक्रिया क्या कहते हैं? रेडॉक्स अभिक्रिया। अगला प्रश्न है, दानेदार जस्ता पर तनु सल्फ्यूरिक अम्ल डालने पर डालने पर कौन सा गैस उत्सर्जित होता है? Hydrogen gas. फिर आगे देखिए, सूर्य प्रकाश की उपस्थिति में पौधे CO2 और जल से अपना भोजन तैयार करते हैं, ये कौन सी अभिक्रिया है? यह है प्रकाश रासायनिक अभिक्रिया। फिर अगला प्रश्न देखिए, इसी अभिक्रिया में भाग लेने वाले पदार्थ क्या कहलाते हैं? अभिकारक। आप कोई अभिक्रिया करवा रहे हो, जैसे CO plus H two O की अभिक्रिया करवा रहे हो, तो जो जो ये दो पदार्थ भाग ले रहे हैं ना इसमें, ये अभिकारक कहलाते हैं। फिर आगे देखिए, श्वसन की श्वसन किस प्रकार की अभिक्रिया है? ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया है। फिर है अगला प्रश्न, प्रबल अम्ल और दुर्बल क्षारक से बने लवण का पीएच मान क्या है? तो उनका पीएच मान होता है सात से कम। फिर अगला प्रश्न है, शार्क को जल में घोलने पर क्या मुक्त होते हैं? OH आयन। फिर अगला प्रश्न है, दही में किस प्रकार का अम्ल पाया जाता है? दही में लैक्टिक अम्ल पाया जाता है। फिर अगला प्रश्न देखिए, किसी अम्ल में मुख्य रूप से एक परमाणु अवश्य मौजूद रहता है जो धातु से अभिक्रिया करके एक गैस उत्पन्न करता है, तो वो है हाइड्रोजन। अगला प्रश्न देखिए, अपच का उपचार करने के लिए निम्न में से कौन औषधि का उपयोग होता है? यानी कि अपच अपच हो जाती है तो उसका उपचार करने के लिए किस औषधि का उपयोग किया जाता है? एंटासिड। फिर है, निम्न में से कौन ऑक्सीकरण नहीं है? तो अवक्षेपण। फिर अगला प्रश्न है, प्राकृतिक गैस का दहन किस प्रकार का रासायनिक अभिक्रिया है? तो ये ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया है। फिर अगला प्रश्न है, कॉपर चूर्ण को वायु में गर्म करने पर उसके सतह पर उसके सतह पर कॉपर ऑक्साइड की एक परत जम जाती है, इस परत का रंग कैसा है? तो ये काले रंग की परत जमती है। फिर अगला प्रश्न है, साग सब्जियों का विघटित होकर कंपोस्ट बनना किस अभिक्रिया का उदाहरण है? तो ये ऊष्माक्षेपी का है। फिर अगला प्रश्न है, सोडियम हाइड्रोक्साइड का पीएच मान लगभग है चौदह। फिर अगला प्रश्न देखिए, जिंक तथा लेड कॉपर की अपेक्षा अधिक क्रियाशील धातुएं हैं। फिर अगला प्रश्न है, अंगूर का किण्वन करना एक है रासायनिक परिवर्तन है। कैसा है? एक रासायनिक परिवर्तन है। फिर आगे देखिए, मैग्नीशियम के रिबन के दहन होने पर किस प्रकृति प्रकृति का लौह उत्सर्जित होता है? श्वेत चमकदार। फिर अगला प्रश्न है, सिरका में कौन सा अम्ल पाया जाता है? एसिटिक अम्ल। और लास्ट रहेगा ये प्रश्न, क्योंकि पैंतीस प्रश्न बहुत हैं आज के लिए। निम्न में से कौन विजातीय यौगिक है? Plaster of Paris. इसमें आप एक तो विरंजक चूर्ण का सूत्र बताइएगा, दूसरा प्लास्टर ऑफ पेरिस का। तो आज की वीडियो में हम इतना ही अध्ययन करेंगे। नेक्स्ट वीडियो को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें और जितने भी हमारे भाई लोग सेना की तैयारी कर रहे हैं उनको एक बार फिर से बहुत बहुत शुभकामनाएं। जय हिंद, जय भारत।